हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आसा है अच्छे ही होंगे आज मैं एक ऐसी बिमारी की जान करी दूंगी और उससे बचने के लिए घरेलू उपाय भी बताऊंगी तो वीडियो में अंत तक बने रहिए आई हम देखते हैं पीलिया के बारे में पीलिया यानि के जान्रिस पीलिया होने से लोगों को काफी दिकतों का सामना करना पड़ता है इसमें लिवर कमजोर हो जाता है और अपना काम करना भी धीरे धीरे बंद करने लगता है यह बिमारी एकसर पानी से होती है इसमें तवचा नाखुन और आखों का सफेद भाग पीला होने लगता है इस द इसलिए आप बहुत ही सावधान हो जाए और इन दिक्कतों से निजात पाने के लिए घरी दलू तरीके से मदद ले सकते हैं और उसका उपयोग करके स्वस्त हो सकते हैं आये देखते हैं वो कौन-कौन से तरीका है और कौन सी सामागरी है जो आपके घर पर ही मिल सकती है सबसे पहले देखेंगे गन्ने का रस गन्ना का रस बहुत ही उपयोगी है इस बिमारे में जॉन्रिस की तकलिप से निजात पाने के लिए आप गन्ने के जूस का सेवन कर सकते हैं इसके लिए आप रोजाना दिन में तीन से चार बार इस रस को पी सकते हैं दूसरा है टमाटर जूस टमाटर का रस भी पीलिया की दिकत को कम करने के लिए खास भूमी का निभाता है टमाटर में जो है लाइकोपीन नाम का तत्व होता है जो लिवर को स्वस्थ बनाने में मदद करता है अगर टमाटर के रसका सेवन सुबह खाली पेट किया जाए तो ये और भी जल्दी असर करता है तीसरे नमबर पर है छाच और दही छाच और दही का सेवन करने से पिलिया की दिकत जल्दी दूर होने लगती है इसके लिए आप रोजाना सुबह साम एक गिलास छाच या एक कटोरी दही का सेवन कर सकते हैं दही के सेवन से बैक्टिरिया की वजह से होने वाले इंफेक्शन से बचा होता है और ये पिलिया के लग्छणों को कम करता है इसके बाद है पपीता पपीता चाहे कच्चा हो या फिर पका हो दोनों का सेवन पिलिया की दिकत को कम करने में काफी मदद कार है अगर आप कच्चे पपीते की बिना मसाले वाली सबजी बना कर इसका सेवन करते हैं तो ये लिवर की सेहत को बहतर बनाने में जल्दी मदद करता है साथ ही पका पपीता भी पीलिया की दिकत को दूर करने में अच्छी भूमी का निभाता है इसके बाद है नारियल पानी पीलिया को दूर करने में नारियल पानी भी सहयक है ये लिवर को स्वस्थ रखने में अहम भूमी का निभाता है साथ ही इसका सेवन करने से पाचन तंत्र भी दुरुस्त रहता है वैसे नारेल पानी तो सभी के लिए उपयोगी है मूली के पत्ते मूली के पत्ते बहुत ही आवश्यक है पीलिया के लिए मूली के पत्तों के रस का सेवन पीलिया दूर करने में काफी फायदे मंद होता है आप चाहे तो मूली के पत्तों का रस निचोड़ कर उसमें मिस्री मिला कर इसका सेवन कर सकते हैं या अगर आप चाहे तो निबू का रस मिला कर भी मूली का जूस भी पी सकते हैं और पानी से बचेर हैं जो भी असुद्ध पानी है वर्षारितू के समय विशेश ध्यान दें पानी का सुद्ध प्रयोक करें और पीलिया से निजात पाएं धन्यवाद झाल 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 झा झाल झाल